Hello Friends, Welcome to Quant Study आज का हमारा चेप्टर है Probability जो कि Maths का एक पार्ट है और आज हम करने जा रहे हैं इसमें Part 2 Concepts of Dice ये वाला पार्ट पूरी Probability का सबसे Easy पार्ट है तो शुरू करते हैं हमारा आज का पार्ट शुरू करने से पहले मैं जाओंगा कि आप हमें हमारे YouTube चनल पर सबस्क्राइब कीजिए इसके लावा हम Facebook और Instagram पर भी एक्टिव हैं जल्दी से हमें हर चोगा फॉलो कर लिजिए और किसे भी अपडेट को मिस मत कीजिए JKSSB Class 4 के Mathematics के जितने भी Topics होंगे वो सब आपको मिल जाएंगे इस Playlist में किया था जिसमें हमने Coins के बारे में पढ़ा था उसका एक Question दिया है थोड़ा सा lengthy Question है थोड़ा सा बड़ा Question है पर इस Question को अगर आपने Solve कर लिया तो आपके Concept क्लियर हो जाएंगे एक बार इसे खुद ट्राई कीजिए Cheating मत करना, नीजे solution मत देखना पहले खुद solve करो, उसके बाद मैं आपको solution भी explain करूँगा, वीडियो को pause करो और फटा-फट से इसे solve करने की कोशिश करो अब देखते हैं इसका solution उन्होंने कया Question में कि 6 सिक्के उच्छा ले गए अब हमें बताओ, उसमें से at most यानि जादा से जादा 2 heads आने की क्या probability है तो जादा से जादा 2 heads है, तो मैंने आपको बताया at most यानि maximum, maximum यानि 2 जो है, वो upper limit है 0, 1, 2 इतने heads पे हमें calculation करनी है ठीक है, तो शुरू करते हैं हमारा 2 heads से ही अब देखिए, probability में denominator क्या होगा, 2 raised to power 6 2 है coins के faces, और raised to power 6 क्यों आया, क्योंकि 6 सिक्के है तो n आगया, इसमें 6, तो 2 raised to power n वाले formula के हिसाब से 2 raised to power 6 आगया हमारा denominator, probability वाली equation का तो हमारा denominator आगया 64, अब हमें numerator पी काम करना है और numerator में क्या होता है, events होते है, number of events होते है तो अब हम काम करेंगे number of events पे number of events कैसे आने है, हमें का है at most 2 heads तो शुरुआत भी हम 2 heads से ही कर लेते हैं अगर आपने 6 सिक्के फैंके, आपको 2 पे heads दिख रहा है तो बाकी 4 पे क्या दिख रहा होगा, tails तो 2 heads, 4 tails आगी पहला, फिर आगया, अब at most का हुआ है अब 2 से हम decrease करते जाएंगे, कब तक, जब तक 0 नहीं आ जाता तो 2 heads, 4 tails हो गया, अब हम आएंगे 1 head, 5 tails पे फिर हम आएंगे 0 head and 6 tails पे, ठीक है अब इस पे factorial वाला method लगेगा मैंने आपको बताया था, कि number of events की में भी एक numerator और denominator आता है तो numerator में क्या होता है, numerator में तो total होता है, कि कितने सिक्के फैंके गए थे जैसे मैंने आपको एक example करवाई थी, 8 coins की, तो उसमें numerator में 8 factorial आ रहा था अगर इसमें 6 coins उचाले गए हैं, तो इसमें numerator में 6 factorial ही आएगा अब बात करते हैं denominator की, number of events के denominator की, probability के नहीं, दुबारा repeat करो number of events हैं ये, number of events के denominator की, तो number of events में denominator में क्या आता था, वो चीज जो repeat हो रही है हमारा पहला वाला पार्ट कहा रहा है की, 2 head repeat हो रहे हैं, और 4 tails repeat हो रहे हैं तो हमने denominator में लिख लिए 2 factorial 2 heads के लिए, into 4 factorial लिख लिए, 4 tails के लिए similarly, next पार्ट में आए, numerator में 6 factorial ही आएगा, अब denominator के लिए की, 1 head है, और 5 tails repeat हो रहे है तो 1 head के लिए हमने 1 factorial लगा दिया, और 5 tails के लिए हमने 5 factorial लगा दिया similarly, third part में आते हैं, numerator में तो 6 factorial ही आएगा और denominator की अगर हम बात करें तो 6 tails हैं, और 6 के 6 tails repeat हो रहे हैं तो denominator में आजएगा 6 factorial number of events के numerator में आता है, कि कितने coins उचा ले गए हैं, उनका factorial और number of events के denominator में आता है, कि कौन-कौन सी चीज repeat हो रही है, उनका factorial number of events अलग चीज है, probability of events अलग चीज है probability of events के numerator में आता है number of events जिसके अभी हम बात कर रहे थे और probability of event के denominator में आता है, total outcome जो की था 2 raise to power 6 जो हमने सबसे उपर निकाला, तो 2 head, 4 tail, 1 head, 5 tail, 0 head, 6 tail इसको जब हमने factorial के form में लिखके solve किया, तो हमारे पास number of events आगे 22 पर उनने question में number of events नहीं पूछे, उनने question में पूछे हैं, कि इसकी probability क्या होगी तो probability कैसे आईगी, जब हम number of events को total outcome से डिवाइड कर देंगे तो probability of events आगे 22 by 64, जिसको हमने और reduce किया, तो हमारा final answer आगया 11 by 32 अब आते हैं आज के part पे, जो की related था dice से, dice में कुछ question नहीं आते हैं, dice में questions आते हैं हम करेंगे, सबसे पहले हम वही चीज़ देखते हैं, जो हमने coins वाले part में देखी थी कि number of faces कितने होते हैं, 6, उसमें कितने होते थे 2, अब total number of outcomes जो की probability of event का denominator होता है वो coins के case में कितना होता था, 2 raise to power n, जहाँ 2 होते थे coins के face और n होते थे number of coins सेम चीज यहीं apply होगी, total outcomes इसमें क्या होगे, dice के case में 6 raise to power n, 6 क्यों आया है इदर क्योंकि एक dice के 6 faces होते हैं, इसलिए मैंने आपको coins वाले part में ही explain कर दिया था, कि 2 क्यों आया, वैसे ही चीज़ को अगर आप याद रखो गया, अगर आप रटो के नहीं अगर आप concept याद रखो कि कौन सी चीज क्यों आई, तो आपको ये चीज़ भी याद हो जाएगी, कि dice के case में 6 raise to power n, total number of outcomes क्यों हैं, क्योंकि dice के 6 faces होते हैं, और n तो obviously number of dice होंगे, जितने भी हम उच्छा लेंगे, वो question question पे depend करेगा अब बात करते हैं, जो मैंने आपको कही, कि sum के base पे question आते हैं, कि हमने 2 dice उच्छा लें, उनके जो top के faces है, उनका sum ये है, या वो है, वो क्या है, तो कितने outcomes हो सकते हैं, तो अब मैं आपको बता देता हूँ, उन outcomes को याद करने के लिए, एक special curve है, जिसको हम कहते हैं, U curve, ठ Left side और Right side पे हमने लिखे हैं कि sum क्या आ सकते हैं, 2 dice को उच्छालने पर, ये सिरफ 2 dice के लिए ही applicable है, ये 3 dice के लिए applicable नहीं है, ठीक है, तो Left side और Right side पे हमने लिखे हैं कि sum क्या क्या आ सकते हैं, minimum sum आएगा 2, क्यूंकि जब आप 2 dice उचालोगे, अगर दोनों पे 1 एक भी आ रहे है उपर के face पे तो minimum sum होगा 2 1 plus 1 equal to 2 वैसे ही maximum आएगा 12 क्यों क्योंकि 6 6 होती है तोनों dice की maximum value पहले dice पे भी 6 आ रहा है दूसरे dice पे भी 6 आ रहा है दोनों को अब add up करोगे तो 12 आएगा ना उनका sum तो minimum आएगा 2 maximum आएगा 12 अब हम बात करते हैं कि कौन सा sum आएगा तो उसको आने के total कितने outcomes हो सकते हैं यानि कि कितने ऐसे cases होंगे कि वो वाला sum आ सकता है अब जैसे की 2 आएगा 2 कब आएगा जब पहले dice पे भी 1 होगा दूसरे dice पे भी 1 होगा दोनों dice पे 1-1 है तो आपको 2 दिख रहा है ठीक है फिर sum अगर हमारा 3 आ रहा है तो ये कैसे हो सक sum 3 ही बन रहा है तो 2 ऐसे events हैं जिस पे sum 3 आ सकता है ये जो occurrence है ये number of events ही है ठीक है जैसे हम coins के case में factorial वगर डालके निकालते थे ना इसमें हम सीधा u curve के through ही रट लेंगे कि जो sum आ रहा है उसके number of events क्या हो सकते हैं वैसे ही अगर sum हमारा आ रहा है 4 तो उसके number of events होंगे 3, 5 क होंगे 4, 6 के होंगे 5 और 7 के होंगे 6 अब इसे याद करने के लिए भी एक मैं आपको trick सिखा देता हूँ इसको याद करने की trick है ये जो हमने occurrence लिखी यानि कि number of events लिखे center में इसके left side पर जितने भी sum आएंगे उसकी trick ये है left side पर जितने भी sum दिये होंगे उसमें से अगर आप 1 माइनस कर लोगे तो आपके number of events आ जाएंगे ठीक है आपको बस इतना याद रखना है कि left side पे range है 7 तक की और right side की range आ जाती है 7 से लेके 12 तक की दोनों ranges के लिए अलग लग tricks है यानि कि अगर आपका sum 2 से लेके 7 के बीच होगा तो आपने क्या trick लगानी है number of events निकालन क्या होगा उस sum को अगर हम 13 से माइनस कर लें तो हमारा number of events आ जाएगा मैं दोबारा repeat कर देता हूँ u curve के left side में जितने भी sum दिये होंगे for example आपको कहा है कि हमने 2 dice उच्छा ले अब उसमें sum आना चाहिए 4 तो बताओ कि कितने ऐसी probability है कि कितने ऐसे events होंगे जिसमें sum आएगा 4 तो हमें पता है कि u curve में left side की range थी 2 से लेके 7 तक की और 4 उस range में follow करता है यानि कि हम number of events कैसे निकालेंगे sum minus 1 sum है हमारा 4 चार में से हम एक minus कर देंगे हमारा number of events आजएंगे 3 ठीक है यह आया u curve का left side similarly u curve के right side में अगर आपको कहा होगा कि 2 dice उच्छा ले अब हमें पताओ कि probability आनी चाहिए कि जो 2 dice पे sum आ रहा है वो होना चाहिए 11 अब हमें पता है जो 11 जो ये question demand कर रहा है जो sum है हमारा 11 का ये u curve के left side पे तो हर्गिज नहीं आता है ये u curve के right side पे आता है क्योंकि ये 7 से लेके 12 की range में fall करता है तो u curve के right side वाली trick क्या थी कि हम 13 से sum को ही minus कर देंगे जो हमें question में दिया हुआ है हमें question में दिया हो था कि sum आना चाहिए 11 जब हमने 13 से 11 minus कर दिये तो हमारे number of events आगे 2 तो probability of event का हमारे पास numerator तो आगया और denominator तो आपको पता ही है कि 2 dice उचा ले है तो 6 का square ठीक है अब मैं आपको ये चीज question में करके समझाता हूँ ठीक है तो ये रहा पहला question find the probability of getting a sum of 4 on throwing a pair of dice जो चीज मैंने आपको example में समझाई वही चीज हमारा पहला question आ गया तो हमें पता है कि हमारे u curve के left side में sum की range क्या थी 2 से लेके 7 और 4 जो है वो उस range में fall करता है है ना तो इसमें क्या लगेगा हमारे trick इसमें लगेगी occurrence यानि कि number of events हो left वाली side आ रहा है ठीक है तो sum minus 1 जब हम लगाएंगे तो 4 minus 1 आ गया हमारे पास 3 number of events आ गया हमारे पास 3 और ये चीज तो हमें पते ही है कि total outcome कैसे आएगा total outcome होगा 6 raise to power n 6 हमारे पास है n क्या होगा 2 क्योंकि हमने 2 dice फ्वैंके तो हमारा outcome आ गया 36 अब हमारे पास probability of event का numerator भी of getting a sum of perfect square ये perfect of नहीं है ये perfect है ठीक है तो question कहा है find the probability of getting a sum of perfect square on throwing a pair of dice perfect square क्या होते है जैसे 1 का perfect square होता है 1 2 का होता है 4 3 का होता है 9 इसे जो 1 4 और 9 ये जो चीज़े आ रही है इसको हम कहते है perfect square ठीक है तो सबसे पहले हम लिख लेंगे कि perfect square sum में क्या क्या होते है देखिए sum की range क्या है 2 से लेके 12 तक की तो पहला जो सबसे पहला perfect square है यानि कि number 1 वो तो इसमें आएगा नहीं तो इसमें कौन-कौन से perfect square हैंगे एक आएगा 2 का square जो की होता है 4 और एक आएगा 3 का square जो की होता है 9 4 का square होता है 16 पर 2 dice फैंक ने पर maximum sum क्या आता है maximum sum आता है 12 इसलिए हम 16 तक जा नहीं सकते तो हमारे पास यहाँ पर perfect square जागे 4 और 9 4 है u curve के left side में 9 है u curve के right side में इस example से आपका u curve का सारा concept clear हो जाएगा तो अब हमें निकालना है number of events यानि कि occurrence तो occurrence 4 के लिए क्या होगी occurrence 4 के लिए होगी sum minus 1 क्योंकि left side में हम sum minus 1 करते थे right side में हम 13 minus sum करते थे तो यह है left side तो left side में जब हमने sum minus 1 का combination लगाया तो हमारे number of events 4 के लिए आ गए 3 अब हम बात करेंगे 9 जो sum हमारा आ रहा है 9 उसके number of events का तो 9 आता है u curve के right में और right के लिए trick थी 13 minus sum यानि कि 13 minus 9 जब आ 9 जो हमारा sum है उसके लिए number of events आ जाएंगे 4 और इन दोनों को हम कर लेंगे add तो हमारी total occurrence यानि कि total number of events आगे 7 किसके लिए जब हमें sum चाहिए होता है perfect squares का तो हमारा number of events आगे 7 और total outcome तो हमें पता ही है 6 का square होगा क्योंकि 2 dice फैंके हैं तो 6 का square होता 36 और हमारी probability of event आगी 7 by 36 यानि कि number of events divided by total outcome अब आते हैं next question पे हमारा next question कहा रहा है find the probability of getting a sum as prime number on throwing a pair of dice तो मैंने आपको बताया prime number क्या होते हैं prime number वो होते हैं जो 1 से या फिर खुझ से divide हो सकते हैं उसके लावा अगर वो किसी भी एक number से भी extra वो divide होगे ना तो वो composite number बन जाते हैं वो prime number नहीं रहते तो अब इन्होंने कहा है कि हमें जो जब हमने 2 dice हवा में फैंके तो जो उनका result आया उसका sum होना चीए बही prime number तो prime number क हमारे u curve के left side यानि की sum minus 1 यानि की 2 minus 1 करेंगे हमारे पास number of events आगे 2 के लिए 1 similarly 3 पे भी same formula अपलाई होगा 3 minus 1 आगया हमारे पास 2 और 5 पे भी same formula अपलाई होगा 5 minus 1 आगया हमारे पास 4 अब 7 के लिए आप दोनों side की formula अपलाई कर सकते हो तो same ही result आएगा अगर आप 7 पे sum minus 1 अपलाई करोगे तो 7 minus 1 आजएगा 6 वहीं आप अगर 7 पे 13 minus sum अपलाई करोगे तो 13 minus 7 भी 6 ही आएगा तो 7 के लिए दोनों तरफ से 6 ही आएगा तो हमारे पास 7 के लिए आगया 6 और 11 है u curve के right side पे यानि की 13 minus 11 आगया 2 इन सब को हम add करे तो हमारे number of events आजेंगे 15 अब हमने 2 dice उचा ले हैं तो 6 का square आगया 36 हमारे probability of event आगी 15 by 36 जिसको हम reduce करेंगे तो हमारा final answer आएगा 5 by 12 अब last question है जो कह रहा है find the probability of getting 2 6 and 1 4 on throwing 3 die जब dice का plural हो जाता है तो उसको हम die कहते हैं ठीक है तो हमें question में कहा गया है कि 3 dice हमने फैंक की 2 में 6 आना चाहिए 1 में 4 आना चाहिए तो ये कितनी बार हो सकता है तो हमने सबसे पहले देखा कि 2 में 6 और 1 में 4 कैसे कैसे आ सकता है जब 1st dice पे 6 है 2nd पे 6 है 3rd में 4 आए दूसरा event एक हो सकता है कि 1st die पे 6 है दूसरे में 4 आए और 3rd die में 6 है वैसे ही 3rd event हो सकता है कि 1st die पे 4 आए 2nd die पे 6 आए और 3rd die पे 6 आए ये 3 events हो है जिनमें 2 6 और 4 अकर कर सकते हैं, तो हमारे पास number of events आगे 3, अब हमारा total outcomes क्या होगा, 6 का cube, क्यूं क्यूंकि इस में 3 dice हैं, ठीक है, तो 6 का cube होता है 216, तो हमारे पास numerator भी आगया probability of event का, denominator भी आगया, तो final answer आगया हमारा 1 by 72, तो इसी के साथ हमारा probability part 2, जो कि dice पे based था, और probability का सबसे आसान नेक्स्ट वीडियो में हम आएंगे concept of cards को लेके, तब तक अपने probability के first और second part को अच्छे तरीके से strong कर लीजिए, क्योंकि काफी complicated सा chapter है, पर आप इससे जितना revise करेंगे, उतना आपका ये better होता जाएगा, अगर आपको ये वीडियो पसांद आई, तो इसे like कीजिए, साथ हमारे चैनल को subscribe कीजिए, और इस वीडियो को अपने friends के साथ share कीजिए, thank you